बाच्पकर राश्ट्र महासाचीव कलाश रुचुवर्गी का बयान शिफसेना नेता संजे राउत द्वारा ममता बैनर जी की देवी अहिल्या भाई होलकर से तुलना पर बोले कहा राउत की मानसिक सिथी ठीक नहीं उन्होंने अहिल्या देवी को नहीं पड़ा उन्हें अपने बयान के लिए माफी मांगनी चाहिए सरकार और प्रशासन कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए तैयारी में जुटे सभी हैस्पितालों का विस्तार हो रहा सभी जगत जुटाई जा रही सुवीधा है ऑक्सिजन और रेम्डे सिविर भी परियाप्त 15 धनों में परियाप्त मात्र में वैक्सिन के डोस उपलब्द होंगे हमारा वैक्सिनेशन बढ़ाने पर सबसे ज्यादा जोड सरकारे ग्लोबल टेंडर से सीधे कमपनियों से वैक्सिन मंगा सकते हैं उशा ठाकूर के यग्यवाले बयान को परियावरन शुद्धी के लिए ठीक बताया रेम्डे सिविर के उपयोग को लेकर वैज्यानी को और डॉक्टरों की अलग अलग रहा है अब कर मरीज की संख्या कम होगी अब करेंगे थर्ड के लिए ही बहुत ज़रूरी है कि वैक्सिनेशन अगर हो जाएगा तो थर्ड का प्रभाव कम होगा इसलिए फोकस अब वैक्सिनेशन के करेंगे पर हास्पिटल इंट्रस्टेक्टर भी बढ़ाएंगे और उसमें लगने वाली जितनी भी आवश्यक्त ना है चाहिए वह आउक्सिजन हो चाहिए अन्य सामगरी हो उसका पहले सही प्रयास करेंगे कि थर्ड फ्रेज आने की पहले हमें किसी प्रकार की अस्विजाब वेक्सिनेशन पर प्रयोग चल रहा है और कल ही में नेट पर देख रहा है एक सांटिस्ट ने कहा कि जो अभी ये वेक्सिन है इसको भी बच्चों में उप्योग कहा जा सकता तो शायद जो अभी हमार पाफ उब्लब्द वेक्सिन है उसका उपयोग भी बच्चों के लिए हो सकता पर उसमें टेस्टिंग चल रही है ज़िए वही वेक्सिन बच्चों में भी काम आजाएगा उसकी कॉन्टिटी कम होगी तो मैं समझता हूं को करशान ही नहीं होगी देके इंदावर में इस्तिती काफी सुदर रही है हमारे जनप्रतिनिती, सरकार, माननी मुख्यमंत्री, माननी मंत्री गंड, विधायक गंड सब लोग जिस पर कार लगे हुए है और मुझे कहते हुए प्रसनता है कि अब इस्तिती कंट्रोल में है और अब पाजिटिव मरीजों की संख्या भी काम हुई है और मुझे लगता है कि इंदावर में जिस प्रकार इस्तिती बिगडी थी बहुत ही संजीद्गी के साथ हमारे मंत्री जी, तुलसी सिरावट जी, रमेज जी और पुरिव धायकों की टीम और अधिकारियों ने बहुत अच्छे से समाला ये समझ में आ गया कि भविश के लिए भी हमको चिंता करना पड़ेगी और थर्ड राउंड भी इसका आ सकता मुझे बहुत पसंदा है कि सब जंसायूग जी ने भी इसने चिंता प्रगट की है इसी तारितम में आज में ये पेरे टीवी होस्पिटल था राज्जी सरकार का पर काफी दिनों से बंद पड़ावा था यहां पर स्टाफ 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 लगपक छेट डॉक्टर एमडी यहां पर है इसके अलावा स्टाफ भी है रमेश जी ने बिड़ा उठाया तुझी सिलावट जी राजेन जी राज्टोपुरा जी हमारे पास्टाथ इन लोगों ने बिड़ा उठाया कि इस हॉस्पिटल को जनसायोग से चलाना इसमें चुकि श्रम मंत्रा लेका है तो राज्जी सरकार का सायोग भी लगेगा और हम जो इंट्रा इस्ट्रिक्चर है वो पूरा जनसायोग से खड़ा कर देंगे जिससे एक अतिरिक थी हॉस्पिटल हंड्रेड बेडे निया पर पस्तित हो जागा यहाँ पर हम देख रहे हैं 62 की मशीन पड़ी हुए एक सेरे मशीन वर्के खंडा रो रही है यहाँ एक सेरे मशीन एमराई मशीन यह सब हम जनसायोग के लाएंगे और एक अच्छा हॉस्पिटल इहाँ पर बनाने की कोशिश करेगी मुझे उमेद है कि हमारे मानी मंति तुल्पी सिलावट जी, रमेज जी, हमारे पार्शद महोदय, राजेंज जी, राज्कपुरा जी इस सब लोग जिस प्रकार मेहनत करके काम कर रहे हैं तो तीन मेने में यह हॉस्पिटल कंप्रिट हो जाएगा और सारी पूरा इंट्राश्चेकर हम यहां पर खाड़ा कर देंगे जहां एक हॉस्पिटल के अंदर जो सुविधाय मिलना चाहिए वो सारी सुविधाय होगी और यह मैं जवाबदारी से कह रहा हूँ कि रम्रेज जी अगर हाथ में बीडा ले रहे है तो एक प्राइवेट हॉस्पिटल से अच्छा हॉस्पिटल है और एक अच्छी विवस्ता मीडियरी के अंदर यहां पर शिकित्सा सेवा की प्रारम पर जाएगा यहां पर भी दोसों बेट बढ़ा रहे है यहां कोवीट का वाड भी टैयर किया गया है और यहां अभी एक अक्सिजियन प्राइग जन सहयोग से सवा करोड का हमने भी विक्रत करा दिया हमारे कमेट्रिक कंपणी से CSR से एक और कंपणी से बात करके MRI मशीन और action मशीन भी यहां पर आजाएगी तो यह सारी सुविदा है हम करवा देंगे तो जो एक हॉस्पिटल के अंदर इक्रिमेंट्स होना चाहिए उस सारे इक्रिमेंट्स यहां पर हम प्लाने के पुशिए हैं देखे देश के अंदर इंदोर एक मातर साथ चाहर है जहां अक्सिजन के शॉड़ेज भी नहीं हुई और सर्प्लस अक्सिजन है हमारे पासे हम आसपास की जिलो में भी अक्सिजन जे रही जो जनसयोग से में कीतमपूर से अक्सिजन मिल रही थी वह लगभग साढ़े 5,000 सिलियन्डर रोज मिल रही थी अब हएं से हमारे सिलियंडर उथना भी कम हो गाया ज़ मुझे बता गा के कि 10,000 सिलिंडर हों से उठे हैं, तो अभी हमारा पास Optigen 100so+. और हम भविश्षी के लिए भी Optigen के त्यारे करके रखेंगे और बाकी वैक्सिन के लिए भी सरकार से पाचल भी 15 दिन बार वैक्सिन भी यहां पर आ जाएगा तो जो अभी 45 के एचके और 18 प्लस के लिए जो इंज हम चाहेंगे कि वेक्सिनेशन बहुत अच्छा हो जाए तो इसके लिए भी हम प्रयास कर रहे हैं कि वेक्सिन कि यहां पर आज़ा इसके अच्छा हो जाए है तो जड़ेक्स करने से इसके लिए अच्छा प्रयास कर दिए अच्छा प्रयान का प्रया और इसको लोगों सिद्ध के यह की अच्छा हुई है क्योंकि अब वायरल है, लोगोंने कहा है कि COVID के जो महामारी वो हवा से भी खेल सकती है, तो हवा की शुद्धी करन के लिए यक्य किया जा सकती है, तो मैं उश्या ठाकुल जीज ने कहा, मैं उसका ग्रोध भी नहीं करूँगा और एक्दम सहमती परदान भी नहीं करूँगा तो कि एक वेग्यानिक पद्धती से यक्य किया जाता है, तो परियावरन को उसका लाप रहा है, तो हमारे देश के कुछ राजनितिक दिलों ने इसमें राजनिती की, तो 36 गड़ के मुक्षबंदिन के दिया कि हम वेक्शिनिशन नहीं करेंगे, सपा के मेता होने के दिया क जब हम तो हम भी यह नहीं लगाएंगे, तो मोदी जी का इंजेक्शन है, जब प्रोड़क्शन एक बहुत ज़्यादा हो गया, जब राज जी नहीं उठा रहे थे, तो सरकार ने एक्सपोर्ड किया, अब अचानक डिमांड आई है, पर अब प्रोड़क्शन की सीमा है, प जो कि परसों ही ग्रह मंत्री जी के साथ सभी मंत्रा लोगों के बैठा कुई थी और मुझे फिडवेक बिला है महां से, पंदरा दिन बाद से वेक्सिनेशन प्रारम हो जाएगा और परियाप्त वेक्सिन राज्यों को दिया थे, तो इसलिए राज जी को अधिकार है, कि इ रिक्ता हो शकता है, तो ब्लोबल टिंडर निकालकर तो दुनिया में जहां वेक्सिन अप्लोगों को खरीब सेएगा, इसकी मेडिसीन ही अभी उप्रप्त नहीं है देश में, इसका रामटरेल जर्मन से आ रहा पर जर्मन ने अभी सप्लाइ करना बंद कर दिया, तो कोशि इसमें एक दम ब्लेक फंगस की नई तरीके से परिशानी प्रादम होई है, तो उसकी भी मेडिसीन के लिए फैर भी जाएगा